इस बार तो भारतीय जनता पार्टी को अपने अंदर से ही फर्क पड़ने वाला है, सहयोगियों से भी पड़ेगा ही, लेकिन अपने अंदर से ही फर्क पड़ने वाला है। और आप लोगों ने पिछले दिनों देखा कि किस तरीके से योगी और मोदी के खेमों के बीच की टकराहट उत्तर प्रदेश की राजनीति में आपको खुलेआम दिखी है। योगी और मोदी को लड़ते हुए आपने उत्तर प्रदेश के अंदर जो है देखा है। अभी इन्होंने किसी तरीके से इसको जो है आरएसएस के दबाव में आकर के थोड़ा इसको सुलझाने की कोशिश की है, लेकिन मेरा ये मानना है कि खुद उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के आधे से ज़्यादा विधायक वो योगी से खफा हैं, योगी की कार्यविधि से खफा हैं, किसी की वहाँ पर नहीं चलती है। योगी एक मठ के मठाधीश रहे हैं और मठाधीश हमेशा आदेश देते हैं, वो कभी किसी से सलाह नहीं लेते हैं। सत्ता में आने के बाद भी वो मठाधीश ही बने हुए हैं, वो कभी किसी से सलाह नहीं लेते हैं। और पूरा जिस तरीके से उन्होंने सत्ता में आने से पहले गोरखपुर के अंदर योगी योगी कहना होगा, गोरखपुर में रहना होगा नारा दे करके पूरा वहाँ हिंदू युवा वाहिनी के नाम से एक पूरा गुंडा फौज तैयार की और उस गुंडा फौज के आतंक के दम पर जिस तरीके से उन्होंने वहाँ अपना राजनीतिक आधार कायम किया, आज उसी तरीके से प्रशासन में बैठ करके, सत्ता में बैठ करके पूरे प्रशासन और पुलिस के सहयोग से पूरे प्रदेश को एक गुंडा राज में योगी ने बदला है। और उत्तर प्रदेश की जनता जो है और ख़ुद उनकी पार्टी के जो विधायक हैं, सांसद हैं, आपने देखा अभी केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय श्रम मंत्री उत्तर प्रदेश के बरेली के सांसद, वो जो है रो रहे हैं कि भाई हमारी इस राज में कोई सुनाई नहीं हो रही है योगी राज में। इसलिए उत्तर प्रदेश की जनता इस बार मैं कहना चाहता हूं कि वो इंतज़ार कर रही है कि चुनाव आए और इस सरकार को वो जो है उसका करारा जवाब दे। जब चुनाव नतीजे आएंगे उसके बाद जो है तय होगा कि कौन। ये कभी तय नहीं होता है कि भाई एक व्यक्ति है और उसके बाद जब तक योगी नहीं था क्या तब तक उत्तर प्रदेश जो है इन सत्तर सालों में, पैंसठ सालों में क्या उत्तर प्रदेश नहीं चला?
उनके मुकाबले विपक्ष के तौर पे कौन?
मुकाबले की कोई बात ही नहीं है। बात यह है कि इस बार जनता जो है किसी भी तरीके से इस भाजपा राज से उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में मुक्ति चाहती है। जनता अब चुनाव का इंतजार कर रही है। आज तक नेता चुनाव का इंतजार करते थे, इस बार जनता चुनाव का इंतजार कर रही है। और चुनाव आएंगे, आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से योगी भी जाएंगे और देश से मोदी भी जाएंगे। इनका रिजीम इस देश के अंदर अब आगे चलने वाला नहीं है।